evening. Child development में हम देख रहे थे कि बच्चों के physical, motor, mental, emotional, social सभी तरह के डेवलपमेंट में उनके पेरेंट्स, केयर गिवर्स, टीचर्स और सोसाइटी का बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है, जो बच्चों को ओवरऑल डेवलपमेंट होता है। और ओवरऑल डेवलपमेंट कैसे पॉसिबल होता है, ओवरऑल डेवलपमेंट सक्सेसफुल कैसे होता है कि जब बच्चों की नीड फुलफ़िल होती है, बच्चे कंफर्टेबल होते हैं और बच्चे तो डिपेंडेंट होते हैं, दूसरों पे डिपेंडेंट होते हैं, बच्चे हेल्पलेस होते हैं। तो इसलिए ये केयर गिवर्स की, केयर गिवर्स कोई भी हो, as a parents, as a teacher और जो भी लोग हो, तो ये उनकी ड्यूटी बनती है, उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि उनके नीड को पूरा किया जाए। अब नीड किस तरह की होती है, तो ये हम, मैंने इसके पहले थोड़ा सा ब्रीफ आपको बताया भी था कि अब्राहम मैस्लो ने इंसान की नीड के बारे में बताया कि ह्यूमन की क्या नीड होती है, बेसिकली एक भी ह्यूमन के सर्वाइवल की क्या नीड्स होती हैं और उसके डेवलपमेंट की क्या नीड होती है। सर्वाइवल तो ठीक है, लेकिन तो सर्वाइवल में फिजियोलॉजिकल नीड हो जाएगी, लेकिन उसके डेवलपमेंट के लिए क्या क्या चीज़ों का फुलफिल होना ज़रूरी होता है। <clears throat> तो अब्राहम मैस्लो ने 1954 में हायरार्की ऑफ ह्यूमन नीड्स नाम से एक मॉडल दिया था। मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी उनकी बुक है, इसमें ये मॉडल है। तो अभी हम वही देखेंगे अब्राहम मैस्लोज ने कैसे बताया है उसको। There is a hierarchy of needs which is put forth by Abraham Maslow, commonly known as Maslow's hierarchy of needs. According to Maslow's hierarchy of following, uh, Maslow's hierarchy, the following needs are given. जो मैस्लोज हायरार्की है उसमें सबसे पहली need biological and physiological need है। किसी भी इंसान के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है कि उसका पेट भरा रहना चाहिए। अगर वो खाली पेट है तो ये सारी बात चीज़ें, मतलब जो उसके बेसिक नीड्स है, उसका नींद हो गई, उसका खाना हो गया और हवा पानी शेल्टर की जो बेसिक नीड्स है, अगर ये ही फुलफ़िल नहीं होती तो बाकी सारी चीज़ें इंसान को बुकिश लगती है, किताबी लगती है, उससे उसका कुछ लेना देना ही नहीं होता या वो उसके लिए कंसर्न ही नहीं होता। तो जो इंसान के बायोलॉजिकल एंड physiological needs है, air, food, water, shelter, sex, sleep, homeostasis. Homeostasis मतलब आप जैसे सर्दी के दिनों में आपकी बॉडी अडॉप्ट कर लेती है। आप अगर गर्म इलाके के रहने वाले और आप कोई ठंडे इलाके में जाते तो थोड़े दिन में ही आप एडजस्ट हो जाते हो। सर्दी से आप गर्मी में आते हो, एडजस्ट हो जाते हो। तो वो जो सिचुएशन होती है, वो जो बॉडी का बैलेंस होता है, वो होम्योस्टेसिस होता है।
एक्सक्रीशन वगैरह। तो ये बायोलॉजिकल एंड physiological needs इंसान की फुलफिल हो, हो तभी उसका फिजिकल डेवलपमेंट या पॉसिबल होता है, या ओवरऑल डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूशन होता है। जब इंसान की फिजियोलॉजिकल नीड फुलफिल हो जाती है तो उसे सेफ्टी की नीड महसूस होती है। सेफ्टी की नीड सभी तरह की सेफ्टी, एक तो आपके सबसे पहले तो आपकी बॉडी की सेफ्टी कि आपकी बॉडी को किसी भी तरह का कोई भी चीज़ से आपकी बॉडी हर्ट ना हो, कोई भी उसको तकलीफ़ ना पहुँचे। हम नुकसानदेह जानवरों से अपने आप को बचा के रखते हैं, मच्छर वगैरह जो घर में आ सकते हैं उन सारी चीज़ों से हिफाजत करते हैं। ये तो बहुत छोटे लेवल पे हो गया। और बीमारियों से अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं कि कोई बीमारी ना हो, उसके लिए हम हाइजीन मेंटेन करते हैं और जो कुछ भी करते होंगे। तो ये सबसे पहले होता है। फिर उसके बाद में जॉब सिक्योरिटी, आपकी सेफ्टी की नीड कैसे फुलफ़िल होगी, जब आपको कैसे ये होगा कि आपके पास में एम्प्लॉयमेंट है, आपके पास आपके पास में रोज़गार का ज़रिया है, आपकी किसी भी तरह से इनकम है, तो ही आप ये सारी चीज़ों के लिए कंसर्न हो सकते हैं। नहीं तो बेचारे बहुत सारे ऐसे होते हैं, बहुत गरीब लोग कि उनके पास में पैसा ही नहीं होता, तो वो कैसे कैसे तकलीफ़ उठाते हैं, कैसे कैसे मतलब जानलेवा काम भी, वैसे कमान पे चढ़ के स्लेब डालना और इलेक्ट्रिक के काम करना और ये जिन मतलब जिन चीज़ों में बहुत ज़्यादा ख़तरा दिखाई देता है वो, या जिन चीज़ों में भी जैसे जो सड़क साफ़ करने वाले लोग होते हैं, कितना मतलब हम सोच के ही हम ए, ऐसे हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि हम इस तरह का कोई काम कर पाएंगे। हमको ऐसा लगेगा कि बाप रे कितना बीमारी का अड्डा है वो, कितना बीमारी का घर है, वो इतनी गंदगी में वो लोग जा रहे हैं, वो उठा रहे हैं, फेंक रहे हैं, वो कर रहे हैं। लेकिन जब इनके यही नीड फुलफ़िल नहीं होती है एम्प्लॉयमेंट की वजह से, ये सारी चीज़ों को ये अवॉइड करते हैं। तो सिक्योरिटी ऑफ बॉडी तो एक इंसान को रहता ही है, साथ ही एम्प्लॉयमेंट, फिर रिसोर्सेज, उसके बाद में मॉर्टेलिटी। हर इंसान चाहता है कि उसको ज़िंदगी मिले, मतलब वो मरना तो कोई भी नहीं चाहता, हालांकि सभी मानते हैं कि मौत एक हकीकत है और उससे तो कोई बच नहीं सकता, ये भी तय है। लेकिन उसके बावजूद अनटिल एंड अनलेस मैं सुसाइडल केसेस की बात नहीं कर रही हूँ, वो एक अलग ही चैप्टर है, हम उस पर नहीं जाएंगे अभी। एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की ख्वाहिश होती है कि वो लंबी उम्र जिए। फिर फैमिली, हेल्थ, प्रॉपर्टी, ये सारी चीज़ें सेफ्टी की नीड्स में आती हैं। जब आपकी सेफ्टी की भी नीड फुलफ़िल हो जाती है, आपकी जब फिजियोलॉजिकल नीड फुलफ़िल होती है तो आपको सेफ्टी की नीड महसूस होती है। जब आपकी सेफ्टी नीड भी फुलफ़िल हो जाती है कि आप अपने आपकी बॉडी को सिक्योर कर लिया आपने, आपका शेल्टर हो गया, आपकी जॉब सिक्योर है, जब आपके सेफ्टी की नीड फुलफ़िल हो जाती है तो फिर उसको आप उसके बाद में आपको अफेक्शन एंड लव की नीड महसूस होती है। फिर आपके दिल में ये ख़याल आता है कि नहीं, आपको अटेंशन मिलना चाहिए, आपको प्यार मिलना चाहिए, आपको मोहब्बत मिलना चाहिए, किसी भी आपकी आपके फैमिली से, आपके फ्रेंड से, और आप जहाँ पे काम करते हैं वहाँ से, और आपका नाम होना चाहिए, लोगों के दिल में आपकी इज़्ज़त, आपका प्यार होना चाहिए। देन फिर आप जब बच्चा बड़ा होता है, प्यूबर्टी को पहुँचता है, तो फिर उसको सेक्सुअल इंटीमेसी की भी ज़रूरत पड़ती है। वैसे सेक्सुअल इंटीमेसी बायोलॉजिकल और physiological needs में आ ही जाता है, लेकिन सेक्सुअल इंटीमेसी में भी जो हम बोलते हैं एक नीड होती है और एक लव होता है, तो वो जो ज़रूरत होती है, मतलब फिज़िकल नीड तो आपकी पूरी हो जाती है, जो इमोशनल नीड होती है सेक्सुअल इंटीमेसी में इमोशनल नीड होती है वो थर्ड लेवल पे आती है, जबकि बायोलॉजिकल और सेफ्टी की नीड्स आपकी फुलफिल हुई रहती हैं, तब आप सेक्सुअल इंटीमेसी में इमोशनल नीड की ज़रूरत महसूस करते हैं। अदरवाइज़ तो सिर्फ आप आपकी फ़िज़िकल नीड पे ही फोकस्ड रहते हो। उसके बाद में जब आपकी ये भी नीड फुलफ़िल हो जाती है, बच्चे की जब ये भी नीड फुलफ़िल हो जाती है, देन इंसान को एक ये आता है कि सेल्फ इस्टीम होना चाहिए, एक रिस्पेक्ट मिलना चाहिए, लोगों की तरफ से रिस्पेक्ट मिलना चाहिए। लोगों ने दो चीज़ें, एक तो सेल्फ इस्टीम, एक तो आपको ख़ुद की, ख़ुद के अंदर कॉन्फिडेंस, ख़ुद के अचीवमेंट, किसी चीज़ में मास्टर होना, किसी स्किल्ड होना और इंडिपेंडेंट होना, ये सारी सारी चीज़ों के आपको अंदर ख्वाहिश होती है। साथ ही साथ आपको एक स्टेटस की कि सोसाइटी में आपका स्टेटस होना चाहिए, सोसाइटी में प्रेस्टीज होना चाहिए, सोसाइटी में नाम होना चाहिए, एस्टीम नीड्स की ज़रूरत पड़ती है इंसान को। फिर उसके बाद में cognitive need, aesthetic need, self actualization needs और ट्रांसेंडेंस नीड्स, तो ये हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वैसे भी जो है maslows hierarchy of needs है, इसमें basically cognitive needs, aesthetic need और को नहीं पढ़ा जाता है, ट्रांसेंडेंस नीड्स को भी नहीं पढ़ा जाता है। physiological needs, उसके बाद में आपकी सेफ्टी नीड, फिर लव एंड सेल्फ एस्टीम की नीड, उसके बाद में सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की नीड्स, इतने ही पॉइंट्स इसमें पढ़े जाते हैं। बहरहाल लेकिन आपकी बुक में ये सारी चीज़ें हैं तो हम इसको ज़रूर कवर करेंगे इंशाल्लाह। अगर इसमें आपको कोई डिफ़िकल्टी है, कोई पॉइंट आपका आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे कमेंट कीजिए और हम उसके बारे में दोबारा से डिस्कस करेंगे। बाकी कॉग्निटिव नीड, कॉग्निटिव नाम से ही जाहिर हो रहा है कि इंटेलिजेंस की नॉलेज एंड अंडरस्टैंडिंग के लिए ख्वाहिश होना, क्यूरोसिटी होना, एस्थेटिक नीड, ब्यूटी की सर्च होना, और ये सारी चीज़ों को हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इंशाल्लाह। Have a good day.